हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल फ्रेंड्स आज हम लोग बनाने जा रहे हैं खटी मीठी थोड़ी सी तीखी और बहुत ज्यादा चटपटी इमली की चटनी इमली की चटनी का नाम सुनते हैं मों में पानी आ जाता है लेकिन आज जो मैं रेसिपी आप लोगों के ने लेकर आई हूं इमली की चटनी की इैस Partично की रेस्पी है जिसे के आफे फटा-फट से बनाएंगे और टेस्ट भी बहुत ही जादा होगा और इसे दो लेंगे 1-1 पानी बॉइल करें जब लेना है जब बॉइल हो जाएगा तो हमें इसके अमधर डालेंगे एक कप इमली के बीज निकाल लेने हैं आप चाहें तो मार्केट में 20 निकाले हुए इमली भी मिलते हैं उसे भी आप ले सकते हैं और इसे हम पानी के साथ करीब 4-5 मिनट तक बॉयल कर लेंगे या फिर इमली के गलने तक हम इसे बॉयल करेंगे तो यहां पर इमली हमारी जो है अची तरह से बॉयल हो चुकी है इमली गल चुकी है यहां पर आप देख सकते हैं अब हम गैस को आफ कर देते हैं और इसको ठंडा होने देंगे पूप यहां पी एमली जो है हमाई ठंडी हो चुकी है आव मिसे जुए मिक्सट्ट क्रों डाल कीई और बीस लेगे इसका विल्कुल स्मूध पेस्ट पनाना है हमें और इस ताइम पे हम इसमें बिल्कुल भी पानी आड़ने ही करना है बिना पानी के ही हम इसका एक फाइन पेस्ट बनाएंगे तो चलिए आप हम इसे पीस लेते हैं तो पीस्टे के बाद कुछ इस तरह का इमली का पेस्ट दिखाई देगा तो यहां पे आप देख पा रहे होंगे कि मैंने बहुत ही फाइन पेस्ट बनाए हुआ है इसका अब हम क्या करेंगे कि छन्नी के हल्प से इसे अच्छी तरह से छान लेंगे मिक्सर ग्राइंडर में भी थोड़ा सा पानी डाल करकि और इसे ले लेते हैं अब एक चम्मच के हल्प से हम इसे अच्छी तरह से छान लेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं एक इमली जो है उसको मैं अच्छी तरह से छान लिया है इसके रेसे होगर जो है और रह गया है चन्नी में तो हमरा इमली का जो एक अच्छा सा पीस्ट है वो रेडी हो चुका है आगे हम इसे पका लेते हैं तो इसे पकाने के लिए एक छोटा चम्मच हमने घी डाला है पैन के अंदर बिल्कुल थोड़े से घी की जरूरत होती है हमें इसके लिए तो जैसे हैं घी हमारा गरम हो ज जाती हम डाल देंगे एक बड़ा चमच काजू इस चटनी के लिए टुक्रे वाले काजू को हीले इन दोनों को हम अच्छी तरह से रोस्ट कर लेते हैं जैसे रोस्ट हो जाएंगी हम इसके अंदर डाल देंगे वन फूर टेस्पून हेंगी इसको भी थोड़ सब लेते हैं इसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे इमली का पॉल्प जो की हमने जान करके रखा हुआ है पैन में डालने से पहले इसको एक बड़ हम हिला लेते हैं इस सभी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको तीन से चार मियर तक हम पका लेते हैं तो यह देखिए 42 मियाने लग गया है इमली जो है वह तीन चार मियाट अच्छी तरह से पक चुकी और यह देखिए गाड़ी भी हो गई है तो इस टाइम पर हम एट करेंगे 50 ग्राम अगुर गुर को आप अपने टेस्ट के इसली कव्यादा कि लोग को ज्यादा घट्रा पसंद होता है तो तो अच्छ तरह दो आप ऑढिल्ड को हम एक शिर्षा और इमली के साथ मेल्ट हो Knocked तो यह देखिए गुर और इमली अच्छी तर से मेल्ट हो गया है और बहुत ही अच्छा सा इमली का चटनी जो है वह हमरा रेडिंग हो गया है लेकिन एक दो मिनट और हम इसे पका लेते हैं जिसे की गुर का फ्लेवर जो है और भी ज्यादा निकर करके आएगा और हमारी के मसाले अट करेंगे तो यहाँ पर नाली मिर्च क्वाडर एट करें को रांक आप पे लाष.ापा टो नहीं नहीं भी तक हमने नमत नहीं ढाला था तो यहाँ पर हम नमक डाल रहे हैं according to taste और एक बड़ा चमच हम यहाँ पर डालेंगे तर्वूज की बीच इस सब को mix कर लेते हैं अब गैस के flame को हमें off कर देना है तो यह देखिए बिल्कुल गारी हो चुकी है हमारी चटनी तो यह ठंडी होने के बाद और यह गारी हो जाएगी तो यह बिल्कुल perfect इमली की चटनी जो है हमारी ready हो चुकी है तो friends आपने देखा हो गई कितनी आसानी की साथ और बहुत ही कम टाइम में हमने बहुत ही बढ़ियां जायकेदार इमली की चटनी बनाई है तो आप लोग भी इसे एक बाद जरूर ट्राइ करिएगा यह बनाने में बहुत ही ज़्यादा इसी है और खाने में बहुत ही टेस्टी है और इसे आप किसी भी चाट पे डालके खाएए या फिर दही भले पे डालके खाएए सबकी साथ यह बहुत ही अच्छी लगती है तो फ्रेंड्स आप लोग एक बाद इस खट्टी मीठी चटपटी चटनी को जरूर ट्राइ करिए और मेरे साथ सेर करिएगा कि कैसी बनी थी और फ्रेंड्स यदि आप लोग मेरे चैनल पे नहीं हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सपोर्ट करें मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सेर करें और कमेंट करना विल्कुल भी न भूलें तो फिर चलिए मिलते हैं इसी तरह के किसी खट्टी मिठी और चटपटी रेसिपी के साथ झाल, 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 झाल.